देश की जो सरकार है, वर्तमान सरकार है, ये बहुजनों की खिलाफत है। इसलिए हम लोग bjp की सरकार, rss की सरकार बहुजनों के खिलाफ है। केंद्र सरकार बहुजनों के एक भी हित में काम नहीं किया है।
modi जी तो लगातार आप लोग के बीच जाते हैं, आप लोग का पैर धोते हैं और कहते हैं कि आप लोग के लिए काम किया जाएगा।
पैर धोते हुए आप देखते हैं, लेकिन उस धोए हुए पानी को पीते हुए नहीं देखा ना। अगर पीते तब माना जाता कि हाँ बहुजनों के हित में वो काम कर रहे हैं। तो नरेंद्र modi OBC का आदमी है, OBC की जाति आधारित जनगणना क्यों नहीं हो रही?
पचासी बनाम पंद्रह प्रतिशत का ये मामला है। bahujan समाज जो है वो देश में पचासी प्रतिशत अपनी जगह रखते हैं और बाकी पंद्रह प्रतिशत। तो आप लोग की इतनी बड़ी आबादी है तो फिर इस देश पर दूसरी जाति के लोग राज कैसे करते हैं और आप लोग इतना पीछे क्यों हैं? सर आप ये बताइए, क्या वजह आपको लग रही है कि आप लोग इतना पीछे रह गए और बाकी जाति जो है वो आगे हो गई, जो सत्ता पे काबिज हो जाती है?
ये नहीं है। bahujan भोले भाले लोग हैं, इनको समय समय पे ये ये जो लोग हैं इन्होंने इनका इस्तेमाल किया है। कि जो देश की जो सरकार है, वर्तमान सरकार है, ये बहुजनों की खिलाफत है। इसलिए हम लोग चौदह सूत्रीय कार्यक्रम को लेकर बैठे हुए हैं और हमारी मांग है चौदह सूत्रीय कार्यक्रम में कि जब तक केंद्र सरकार बहुजनों के हित में, संविधान के हित में कदम नहीं उठाएगी, तब तक बहुजनों का जो आंदोलन है वो क्रमबद्ध तरीके से जारी रहेगा।
तो आपको लगता है कि bahujan के खिलाफ ये सरकार है, bjp खिलाफ है, केंद्र सरकार खिलाफ है, modi खिलाफ है, rss है, कौन है?
भारत की केंद्र सरकार, भारत सरकार, bjp की सरकार, rss की सरकार बहुजनों के खिलाफ है। इसलिए हम लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं हमारे हक अधिकार के लिए। और केंद्र सरकार बहुजनों के एक भी हित में काम नहीं किया है।
modi जी तो लगातार आप लोग के बीच जाते हैं, आप लोग का पैर धोते हैं और कहते हैं कि आप लोग के लिए काम किया जाएगा।
पैर धोते हुए आप देखते हैं, लेकिन उस धोए हुए पानी को पीते हुए नहीं देखा ना। अगर पीते तब माना जाता कि हाँ बहुजनों के हित में वो काम कर रहे हैं। अगर वो बहुजनों के हित में काम कर रहे हैं तो नरेंद्र modi OBC का आदमी है, OBC की जाति आधारित जनगणना क्यों नहीं हो रही है?
तो आप लोग चाहते हैं कि जनगणना हो?
बिल्कुल होनी चाहिए। हम लोग नहीं चाहते हैं, देश की आवाम चाह रही है कि हमारा हक अधिकार क्या है, जाति आधारित जनगणना से पता चलेगा।
अच्छा, एक चीज बताइए, जाति आधारित जनगणना की हम बात कर रहे हैं, इसमें बहुत सारे मतभेद भी हैं, कुछ राजनीतिक पार्टियां चाहती कि हो, कुछ चाहती है कि ना हो। अगर ये जनगणना हो जाएगा तो क्या होगा?
जनगणना हो जाएगा तो देश में जो जातियां हैं वो जातियों के पास कितने हक अधिकार है, किसको कितना देश में बेनिफिट मिला, किसको नहीं मिला, चाहे वो शिक्षा के क्षेत्र में हो, नौकरी के क्षेत्र में हो या किसी तरीके की अधिकार हो, वो उस जाति को अधिकार मिलना चाहिए। इसलिए जाति आधारित जनगणना होनी चाहिए।
आप जाति की बात कर रहे हैं, लेकिन जो मोहन भागवत हैं rss के प्रमुख, वो कहते हैं कि लोगों को जातिवाद नहीं देखना चाहिए और सभी हिंदुओं को एक हो जाना चाहिए। आप इस पे क्या कहेंगे?
छः नवंबर छः अक्टूबर दो हज़ार बाईस को, पिछले छः अक्टूबर दो हज़ार बाईस को जब वामन मेश्राम साहब के नेतृत्व में rss का मुख्यालय घेरा गया, जब लाखों की तादाद में वहाँ पे नागपुर में लोग वहाँ पे आए, आने के बाद ही उनका बयान आया कि अब सारे बहुजन एक हो गए हैं तो हमें इस तरीके का बयान देना पड़ेगा। वो सहानुभूति के लिए उन्होंने ऐसा बयान दिया। अगर जाति नहीं है तो फिर जाति आधारित जनगणना करा दे, वो जाति आधारित जनगणना करा दे, इससे पता चल जाएगा कि किसके पास कितने अधिकार दिए हैं और कितने अधिकार नहीं है।
ठीक है, पचासी बनाम पंद्रह प्रतिशत का ये मामला है। बहुजन समाज जो है वो देश में पचासी प्रतिशत अपनी जगह रखते हैं और बाकी पंद्रह प्रतिशत। आप मुझे ये बताइए कि जब आप लोग की इतनी बड़ी आबादी है तो फिर इस देश पर दूसरी जाति के लोग राज कैसे करते हैं और आप लोग इतना पीछे क्यों हैं?
आबादी ज़्यादा होने से मतलब नहीं है, संगठित सबसे इम्पोर्टेंट होता है। हाँ, एक ही विचारधारा पे, एक ही मंच पे अगर सारे लोग आ जाएं, ऐसा महापुरुष लोग कहते हैं, आ जाएं तो
तो आपको लग रहा है कि आप लोग संगठित नहीं है? भीमराव अंबेडकर तो काफी लंबे समय से आप लोग को जागरूक कर रहे हैं।
संगठित हो रहे हैं ना, कर रहे हैं, लगातार चल रहा है। क्या हो रहा है अभी? अभी आप लोग ये जो हो रहा है, ये बात आवाज़ पहुंचेगी समाज में, लोग जागृति होंगे, जागृति से संगठित होंगे, सोचेंगे, समझेंगे।
सर आप ये बताइए, क्या वजह आपको लग रही है कि आप लोग इतना पीछे रह गए और बाकी जाति जो है वो आगे हो गई, जो सत्ता पे काबिज हो जाती है?
हम पीछे नहीं हैं। बाबा साहब अंबेडकर ने जो बहुजनों का हद हक
आप पीछे ही तो हैं, पचासी प्रतिशत होने के बाद भी जो है पंद्रह प्रतिशत आप काबिज हैं, कैसे नहीं पीछे हैं आप?
नहीं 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 वो वो उसका पीछे का जो बैकग्राउंड है आपको समझना पड़ेगा। बहुजन पीछे नहीं है, बहुजन भोले भाले लोग हैं। इनको समय समय पे ये ये जो लोग हैं इन्होंने इनका इस्तेमाल किया है, सीधे साधे होने की वजह से इस्तेमाल किया है। लेकिन बाबा साहब ने जो अधिकार दिया, शिक्षा का अधिकार दिया, वो अब शिक्षित होने के बाद बहुजन अब एक्टिव हो गया है, अब इनके बहकावे में नहीं पड़ने वाला है।
देखिए, OBC sc एसटी की हम बात करें, इस देश में मैं देखता हूं ऐसा कोई प्रदेश नहीं है जहां से इस तरह के नेता नहीं आते हैं जो OBC की बात करते हैं। इस तरह के कोई नेता नहीं आते, इस तरह का कोई क्षेत्रीय पार्टी नहीं बचा होगा। बिहार में, यूपी में भरमार है, ठीक है, फिर भी आप लोग जो है अपने आप को कोई समेट नहीं पाते हैं, कोई एक नेता जो वो खड़ा नहीं हो पाता है आप लोग के लिए।
आप जानते हैं कि शासक जातियों का जो तरीका है वो फूट डालो राज करो वाली बात है। बहुजनों को यूनाइट नहीं होने देते हैं और ख़ासतौर पे जो बहुजन के लीडर है उसमें वो मतभेद करके रखते हैं।
इसके वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट होता है। लेकिन वोटर तो जो आम अवाम है, जो बहुजनों का जो वोटर है, वो तो वो राह देख रहा है कि कोई हमारा लीडर बन के आए और देश पे राज करे।
अच्छा, ये आप कह रहे हैं कि कोई मायावती जो है वो बसपा की प्रमुख रही हैं, वो हमेशा जो है वो bahujan की बात करती हैं और bahujan उसको अपना बहुत बड़ा लीडर मानता भी है और कहा यहाँ तक जाता था कि वो भविष्य में भारत की प्रधानमंत्री बन सकती हैं। आप क्या कहेंगे?
वो अपने आप को बहुत बड़ा लीडर मान ले मायावती जी, तो कोई दो राय नहीं है, उनको मानना चाहिए। दो हज़ार उन्नीस का चुनाव का आपको अगर नतीजा पता होगा तो याद करिए उसको। अपनी उन्होंने जो bahujan समाज पार्टी की राष्ट्रीयता नहीं बचा पाई, कैसे वो राष्ट्रीय लीडर हो जाएंगी? कितने सीट?
राष्ट्रीय लीडर आपको नहीं लगता? एक समय तो था कि जब वो सत्ता पे काबिज थी, भाई साहब पूरा का पूरा बहुमत था और पूरा का पूरा समाज जुटा हुआ था उनके साथ।
आज क्या हो गया, आज क्या हो गया?
तो वो जानने की कोशिश कर रहा हूँ, ऐसी क्या वजह हो गई कि bahujan समाज के लोग हैं जो अब उनसे पीछा छुड़वा रहे हैं या उन, उन, उन
देखिए, bahujan bahujan समाज के लोगों ने काशीराम साहब के परिनिर्माण के बाद bahujan समाज के लोगों ने मायावती को अवसर दिया और दो हज़ार सात में पूर्ण रूप से सरकार बनी थी, आप वाकिफ है इससे। लेकिन दो हज़ार सात के बाद पाँच साल तक उन्होंने जो काम किया वो bahujan हित में काम नहीं किया, जिसके वजह से उत्तर प्रदेश की जनता ने, bahujan जनता ने उनको नकार दिया।
मतलब आपको लगता है कि मायावती को bahujan समाज ने मुख्यमंत्री बनाया, लेकिन मायावती मुख्यमंत्री बनने के बाद bahujan समाज को भूल गई।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
एक चीज ये बताइए कि इस देश में जो है bahujan समाज के बहुत सारे लोग हैं, है ना? चंद्रशेखर जी हैं, मायावती हैं, उधर बिहार में काफी सारे लीडर हैं, रामविलास पासवान है, अब मुकेश सहनी जी आ रहे हैं, फिर भी जो है bahujan समाज एकत्रित नहीं हो रहा है, क्यों?
देखिए, bahujan समाज एकत्रित नहीं हो रहा है ऐसा नहीं कह सकते हैं, बहुजनों के लीडर एकत्रित नहीं हो रहे हैं। bahujan समाज का जो वोटर है वो एकत्रित है, लीडर एकत्रित नहीं है।
bahujan एकत्रित है,
लीडर, राजनीतिक जो लीडर है उसको एकत्रित होना चाहिए। हमारे बामसेफ के राष्ट्रीय अध्यक्ष, भारत मुक्ति मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजनीतिक नहीं करते हैं, सामाजिक काम कर रहे हैं, तो समाज उनके साथ है। उसका आपको
इतने सारे नेता तो हैं। अभी जो है वो आपके जो राजेंद्र पाल गौतम, वो जो है वो भी ये bahujan समाज की बात कर रहे थे, बौद्धिज्म की बात कर रहे थे, उनको इस्तीफा देना पड़ा। आपके एकत्रित होने से ये हो जा रहा है।
राजेंद्र पाल गौतम जी को यही समझ में नहीं आता है कि हमको राजनीतिक करना है या बुद्धिज्म के ऊपर काम करना है। अगर ये समझ में आ गया होता तो ये हालत नहीं होता। बाबा साहब अंबेडकर ने लेबर मिनिस्टर से इस्तीफा दे दिया, तो ये दूसरा रूप बनना चाहते थे कि देखो मैंने मंत्री पद का इस्तीफा दे दिया।
मतलब आपको लग रहा है कि bahujan समाज की बात करने के बाद अब इसके पीछे जो है वो अपनी राजनीतिक गोटियां सेक रहे हैं,
नहीं, मैंने bahujan समाज की बात करने की बात नहीं की, मैंने बुद्धिज्म की बात करने की बात करी है।
लेकिन इसके पीछे जो वो चादर चढ़ा रहे हैं वो bahujan का ही चढ़ा रहे हैं, वो इसको छोड़ नहीं रहे हैं।
तो ब्राह्मण धर्म
बुद्धिज्म को और bahujan को साथ लेके चल रहे हैं।
जो हिंदू धर्म से नाराज लोग हैं, जिन्होंने उन्नीस सौ छप्पन में बाबा साहब के साथ बुद्धिज्म अपनाया था, वो तो bahujan समाज के ही लोग थे ना, ब्राह्मण समाज के लोग थोड़े ना बुद्धिज्म अपनाया था। तो bahujan समाज किस लिए बात करते हैं? बात बुद्धिज्म की हो रही है। बुद्धिज्म और राजनीतिक दोनों अलग अलग बातें हैं।
तो आपको क्या लगता है kejriwal आप लोग के साथ हैं,
kejriwal हमारे साथ कैसे रहेगा? के, kejriwal bahujan के साथ अगर होता तो राजेंद्र पाल गौतम के मैटर पे एक बयान तो देता देता बयान।
bahujan के साथ नहीं है?
सत्येंद्र जैन वाले मैटर पे उसने बयान दिया, मनीष सिसोदिया वाले मैटर पे बयान दिया, लगातार बयान दे रहे हैं, उसके बच बचाव के काम कर रहे हैं। लेकिन राजेंद्र पाल गौतम के बारे में एक एक सिंगल दो मिनट का बयान दिया क्या टीवी में? आप
तो आपके मुताबिक bjp, rss, आप सभी आपके खिलाफ है, तो फिर आपके साथ कौन है, कौन होगा आपका नेता?
हम बहुजनों को बहुजनों के अंदर अवेयरनेस लाने का काम कर रहे हैं। वामन मेश्राम जी लगातार चालीस सालों से कर रहे हैं, सामाजिक अवेयरनेस लाने का काम कर रहे हैं। आने वाले समय में उसका नतीजा आप लोगों को देखने को मिलेगा।
ये क्षेत्रीय स्तर पे आप लोग काम कर रहे हैं, राष्ट्रीय स्तर पे कर रहे हैं,
राष्ट्रीय राष्ट्रीय स्तर पे हो रहा है। वामन मेश्राम राष्ट्रीय अध्यक्ष है bahujan मुक्ति राष्ट्रीय bahujan क्रांति मोर्चा के और भारत मुक्ति मोर्चा के और बामसेफ के, और ये राष्ट्रीय स्तर पे काम चल रहा है, लगातार चल रहा है।
तो क्या आप लोग सिर्फ सामाजिक स्तर पे काम करेंगे या राजनीतिक स्तर पे भी उठेंगे,
हम सामाजिक स्तर पे भी काम कर रहे हैं और जो पार्टियां हमारे बहुजनों की हित की बात करेगा उसे हम समर्थन करेंगे।
उसे समर्थन करेंगे? bahujan समाज के काफी सारे लोग हैं, काफी सारे नेता हैं, काफी सारा झंडा है, काफी सारा बैनर है, उसके बीच एक और बैनर, आपको क्या लगता है लोग आपको आपके साथ क्यों आएंगे?
मैं आपको कहा मेरे साथ लोग नहीं आएंगे। जो राजनीतिक करने वाले लोग हैं, अगर वो बहुजनों की हित की बात करते हैं तो वामन मेश्राम साहब का समर्थन उनके उस पार्टियों के साथ रहेगा। जो मेश्राम साहब के जो बहुजनों के हित में जो मुद्दे मेश्राम साहब उठा रहे हैं, अगर कोई राजनीतिक बहुजनों की पार्टी अगर उनके मुद्दे उठाते हैं तो मेश्राम साहब का संगठनात्मक समर्थन उस पार्टी को रहेगा।
हर राजनीतिक पार्टी जो है वो अपने पार्टी के अंदर जो है वो sc एसटी का एक जो है वो अलग संगठन बना लेती है, मोर्चा बना लेती है, ठीक है, और उनके साथ काम कर।
आपको बताएं, वामन मेश्राम साहब के साथ जो ऑर्गेनाइजेशन है बामसेफ या भारत मुक्ति मोर्चा या bahujan क्रांति मोर्चा, इसमें केवल और केवल S C S T O B C के ही लोग हैं, ना कि अदर लोग हैं।
नहीं, मेरा सवाल ये था कि जितनी भी बड़ी राजनीतिक पार्टी है, चाहे वो भाजपा हो, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे वो aap हो या और भी कोई राजनीतिक पार्टी, चाहे वो राष्ट्रीय पार्टी हो या क्षेत्रीय पार्टी, हर पार्टी अपने पार्टी के अंदर जो है वो sc एसटी का अलग मोर्चा बनाती है।
वो पार्टियां इसलिए बनाती है, वो सोचती है कि bahujan समाज का जो वोटर है वो सीधा साधा है, उसको रिझाने में बहुत आसानी होगी। और वो सबसे पहले मुद्दा वो बाबा साहब अम्बेडकर का उठाते हैं, जिसकी वजह से लोग लो, लोगों को लगता है कि नहीं बाबा साहब की बात कर रहा है तो बहुजनों की बात कर रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। बाबा साहब के नाम पर तो वो काम करते हैं, लेकिन बाबा साहब के एक भी बताए गए कामों पे अमल नहीं करते हैं, जैसे संविधान के विरोध में सारी कामें करते हैं। आपको पता होगा कि दिल्ली के अंदर इसी जंतर मंतर पे बाबा साहब द्वारा लिखित संविधान को मनुवादियों द्वारा जलाया गया, तो क्या यह bahujan हित में था, संविधान हित में था? बाबा साहब के मानने वाले लोगों से मैं पूछना चाहूँगा कि बाबा साहब की बात तो करते हो, लेकिन संविधान के विरोध में आकर जो आपने दिल्ली के जंतर मंतर पे काम किया वो क्या गैर संवैधानिक नहीं था?
अच्छा, एक सवाल आपसे ये पूछूंगा, आधुनिकता के इस वक्त में, इस युग में आज भी आप लोग अपने आप को प्रताड़ित समझते हैं, शोषित मानते हैं?
नहीं, समझते नहीं हैं, समझते नहीं हैं। जो एट्रोसिटी है, एट्रोसिटी पे जो अमल होना चाहिए, अगर वो अमल,
एट्रोसिटी मतलब आम जनता को समझाएं।
जो अत्याचार निवारण जो ब्यूरो है वो अगर इस पे सही से काम करे तो ये अत्याचार और प्रताड़ना की बात कर रहे हैं ये बंद हो जाएगा।
तो सुना आपने किस तरीके से इन्होंने बताया कि इनका दर्द क्या है, इनका आगे का जो है वो रास्ता क्या है, आखिर आखिर कौन लोग हैं, क्या रास्ता बचेगा जो इनकी बात करेगा और इनको जो है इनका वो हक दिलाएगा जिसके ये हकदार है। क्योंकि ये कहते हैं कि हम पचासी प्रतिशत हैं, तो भाई साहब जो देश में सबसे ज़्यादा आबादी वाला राज्य हो, जो सबसे ज़्यादा आबादी वाला समाज हो, वही जो है वो सत्ता पर काबिज होना चाहिए, ऐसा इन लोगों का मानना। आप लोग का आप लोग की क्या राय है, आप हमें कमेंट करके बताएं।